हिंदुस्तान के हर कौने में बसे हुए मेरे प्रिये कारकरता भाईय भेहनों आप सब को पार्टी के स्थापना दिवस पर अनेक अनेक शुब काम नाएं और आप सब को नवश्कार हमारी पार्टी का स्थापना दिवस हम सब के लिए एक प्रेणा का आउसर होता है नए संकल्पों का पल होता है देश के लिए समाज के लिए कुछ कर गुजरने के लिए कृत्संकल्पों का ये पल होता है लेकिन इस बार का स्थापना दिवस एक ऐसे कालखड में आया है जब देश ही नहीं पूरी दुनिया एक मुश्किल वस्क्त से गुजर रही है पूरी मानव जात के सामने एक संकट प्यदा हुआ है चुनोतियों से भरा ये वातावरण देश की सेवा के लिए हमारे संसकार हमारे समर्पन हमारी प्रतिवधता इन सब को लेकर तीन सो से ज़्यादा साउसदों के लिए मेले आशिरवात तक पार्टी ने चार चार पीड़ी अनेग परिवार अपने आपको खपा चुके है पंडित दिन्दाल उपायज़ाई जी अटल विहरी वाजपाई जी बंडारी जी कुशाभाव ठाकरे जी जैसे अंगिनत महापुरुषों ने राष्ट प्रठम का आदर्श दिया है आज भी हमारे बीच में ऐसे ही अनेक महानुभाव है अनेक वरिष्ट महानुभाव है जिन्नों ने पांच पांच छे छे साथ साथ दसक इसी एक मंत्र को लेकर के जीया है और हमें जीने का सिखाया है आज उस आदर्श को आस्मान की उंचाई तक ले जाने का हम सबका दाईत्व बनता है साथियों कोरोना वैश्वीक महामारी से निपट निकलिए भारत के अब तक के प्रयासों ने दुनिया के सामने एक अलग ही उदान प्रस्तूत किया है भारत दुनिया के उन देशों में है जिसने कोरोना वाइरस की गंभीरता को समझा और समय रहते हैं इसके खिलाप एक व्यापक जंग शुरू की शुरूबात की है भारत ने एक के बाद एक अनेक निरने किये उन फैसलों को जमिन पर उतारने के लिए भरसक प्रयास किया सभी सरकारों को साथ लेकर के आगे बढ़ने में कोई कमी न रहे इसकी चिंता की और जैसा आप जानते हैं एक ऐसी बिमारी थी जिसका रूप रंग कुछ पता नहीं था इक कैसे आती हैं कहां जाती हैं किसके पास पहुंचती हैं कुछ पता नहीं था तब जो भी आवशक निर्णय करने के ज़रूत पड़ी एक्सपर्स की मदद से करते रहें एरपोर्ट के पर विदेश्यों से लोगों के आने वालों के थर्मल स्क्रीनिंग हो विदेश्ट में फसे भारतियों को स्वदेश लाने की बात हो दुनिया के कई देशों से भारत में आने वाले हवाई यातायात को बंद करने का बड़ा कठीन निर्नय हो मेडिकल इंफासेक्चर को इस महामरी से निपटने के लिए तैयार करने के लिए प्रियांस हो हर स्तर पर भारत एक के बाद एक प्रोयक्टिव होकर के फैसले करता गया राज्य सरकारों के सहयोग से इन फैसलों को गती भी मिली हैं भारत ने जितनी तेजी से काम किया है जितनी समग्रता से काम किया है होलिस्टिक एप्रोच के साथ काम किया है आज उसकी प्रसंसा सिर्फ भारत में नहीं वर्ल हेल्थ और्गनाइजेशन डबलू एचों ने भी किये हैं तमाम देश एज जूट होकर कोरोनों का मुकामला करें इसके लिए सार्ग देशों की विशेश बैटक हो या जी ट्वेंटी देशों का विशेश सम्मेलन भारत ने इन सारे आयोज़नों में बहुत महत्वपुर्ण भूमी का निभाई है इस दौरान दुनिया के अनेग देशों के राष्टा जक्षों से भारत लगाता और संपर्ग में हैं मेरी भी बात्चित होती रहती है सभी ने भारत के प्रयासों की सरहाना की है और हम जानते हैं भारत एक विकास्चित देश है हमें पूरी तरह पता है कि हम गरीबी के खिलाब लड़ाई लड़ने में विस्त है हमारी पूरी शक्ति की प्रात्विक्ता वो ही है लेकिन ऐसे समय जब यह संकट आ गया तो एक जुड़ता के साथ राष्ट्रि यह अंत राष्ट्रि यह मंच पर हम निरंतर प्यास करते हुए आगे बढ़ रहे हैं साथीयो हमारी यहाँ सास्त्रों में बहुत बातें ऐसी होती हैं जो हर पल बहुत कामाती है हमारी यहां कहा गया है समानो मंत्रह समीती समानी समानमन सह चित्तम एशाम यानि हमारे विचार हमारे संकल्प और हमारे रदय एक जूट होने चाहिए यही एक जूटता यही संकल्प भारत को विजय स्री प्राप्त करने में मदद रूप होंगे वर्तमान परिष्थितियों में इस शक्ति का प्रभाव हम अपने चारों तरब देख रहे हैं चाहे वो एक दिन का जनता करफ्यू हो या लंबे समय का लॉकडाउन का समय या प्रत्य भारतिय तमाम मुश्किले उठा कर भी देश के साथ पूरी मजबूती से खड़ा है और वो खुद को भी बचाने के लिए काम कर रहा है देश को बचाने के लिए काम कर रहा है भारत जैसा इतना बड़ा देश एक सो तीस करोड लोकों का देश लॉकडाउन के समय भारत की जनता ने जिस तरह की मैचुरिटी दिखाई है गामभीर ये दिखाया है ये भूत पूर्वा है हम भारत के कोटी कोटी जनों का जितना नमन करें उतना कम है कोई कलपना नहीं कर सकता था कि इतने विशाल देश में लोग इस तरह अनुशासन और सेवा भाव का पालन करेंगे साथियों कल भी हमने देखा रात को नौ बजे हम सब ने अरभो किया है 130 करोड देश वासियों की सामुहिक शक्ति के उसे एक विरांट रूप के हमने दर्सन किये अनुभुती किये है हर वर्ग हर आयू के लोग अमीर हो गरीब हो पड़ा लिखा हो अनपड़ हो शहर का हो गाउं का हो सब ने मिलकर एक जुड़ता किस ताकत को उसका साथकार किया उसका बंदन किया करोणा के खिलाब लड़ाई का अपना संकल्प और मजबुत किया और जो मूल भाव था मैं अकेला नहीं हूँ इस लड़ाई में मैं अकेला नहीं हूँ बेले घर में बैठा हूँ लेकिन पुरा देश लड़ रहा है इस चीज को कल लोगों ने एहसास फिर से एक बार किया है और यही तो लड़ने में नई ताकत देता है आपने खुद महसुस किया हुगा गाउदिहाद से लेकर कि बड़े शहरों तक असंख्य दियों ने प्रकाश ने कोरोना संकड के अंधिरे को उस हताश निराशा को दूर करने में एक एक नागरी का हुसला बुलंद करने में मदद की है 130 करोड देश वास्यों की महाशक्ति का महाप्रयास और उससे जन्मे महाप्रकाश ने देश वास्यों को लंबी लड़ाई के लिए तयार किया है लड़ाई में विजय लड़ाई में जीत हमारे तो समस्कार है हमारे खून में हमारे रगों में है हमें तो ये की मंत्र सिखा गया है दल से बड़ा देश है और देश का मतलब है 130 करोड मेरे देश स्वासी पूरी मानवजात के लिए भी 130 करोड देश स्वासीों की जिन्दगी की रक्षा उनका कल्या मानवता की रक्षा का भी कारण बनता है और इसलिए देश के लिए इस कठीन घड़ी में भारतिय जनता पार्टी के सभी कार्यकरताओं पर राष्ट सेवा और मानव सेवा का दाइत्व और भी जादा बढ़ जाता है साथियों पार्टी के 40 वे स्थापना दिवस पर मैं आज आपको कुछ सुझाओं पर कार करने का आगर करना चाहता हूँ वैसे भारतिय जनता पार्टी ने हमारे राष्टिय अद्धिक जी नड़ा जी ने हमारी राष्टिय टीम ने जो एक खाका त्यार किया है मैं उसी को सिफसे दोहरा रहा हूँ लेकिन मैं अपने तरीके से अपने शब्दों में दोहरा रहा हूँ यह हम सब कार्टा के नाते मेरे लिए भी बंधन करता है और हम सब कार्टाओं ने पार्टी के इस आगर को जरूर पालन करना है इन सुझावों में अंतियोदय की भावना भी है और सेवा का अटल संकल्प भी है मैं आज इस विशेश परिस्तिती में इन मैंसे कुछ कार्यों पर थोड़ा अधिक बल लेने के लिए आप से आगर करूंगा साथ्कियों मैं आपसे प्रार्थ्रा करूंगा इसे एक तरह से आप मेरे पांच आगरह मान सकते हैं पंच आगरह इसमें पहला आगरह है गरीबों को राशन के लिए अवीरत सेवा अभियान ऐसाने कुछ दिन करेंगे अभिरत सेवा अभियान जब से ये संकट सुरूआ है तब से भाजपा के लाखों कायर करता है दिन राद गरीबों की मदद करने उन्हें राशन पहुंचाने के कारे में चूटे हैं आने वाले दिनों में आप सभी को इसे एक बड़े अभियान में बदलना है अपने ख्षेत्रे में और भी जो छोटे मुटे सामाजिक संगठन काम करते हैं उनको भी एक धागे में पिरो करके सबको जरुरत मन को पहुँचे जरुरत मन को रहना जाए यह हमें सुनिश्चित करना है एक एक भाजब कारकरता यह पक्का कर ले कि हमारे आसपास एक भी गरीब भूका न रहे उसके पास परियाप्त भोजन हो साथियों आपको एक और बात ध्यान रखनी है कि किसी की मदद के लिए जाते समय फेश कवर जरूर पहने और मैं यह भी बताता हूँ कि यह कोई जरूरी नहीं है कि जो डॉक्टरनों के लिए निर्धारित हैं जो नर्सिस के लिए निर्धारित हैं जो परामेलिकर स्टाप के लिए आवशक हैं वैसे मार्क्स पहनना ही जरूरी है ऐसा नहीं है हर घर में किसी भी साधरन कपड़े से हम तयार करें और फेश कवर रख सकते हैं और मैं तो मानता हूँ यह लगबग हमें आदत बनाने ही पड़ेगी इससे बचने के लिए हमारा फेश कवर हो तॉलिया हो कुछ भी हो लेकि लगातार हो मेरा दूसरा आग्र है कि अपने साथ ही आप पांच सान अन्य लोकों के लिए अपने घर में फेश कवर बना करके उनको गिप्त दे सकते हैं उनका वित्रण कर सकते हैं साथियों इस मुश्किल समय में समाज को सेमाए दे रहें सभी लोकों का आभार करना उनके प्रती धन्यवाद व्यक्त करना उनको मनोबल बढ़ाना यह सिरफ हमारा हिदाईच तो हैसा नहीं है समाज को भी इस काम के लिए मेरा तीसरा आग्रह है उसी संदर में के धन्यवाद अभियान चलाने के लिए पार्टी की तरब से हमें एक मोटा मोटा खाका दिया गया है कि पांच अलग अलग वर्ग है और हर घर से इन पांचों लोगों के लिए अलग अलग धन्यवाद पत्रा लेना चाहिए और यह धन्यवाद पत्रा ले करके हमें साहमुई गुरुप से उनके सामने देना चाहिए और वो भी पोलिंग उथ में करना चाहिए पहला वर्ग है आपके इलाके में जो भी नर्सस और डॉक्टर हो दूसरा सफाई कर्मचारी, तीसरा पुलिस कर्मी, चोथा बैंक और पोस्ट अफिस में काम कर रहे लोग पांचवा आवशक का सेवाओं में जुटे हुए सभी सरकारी मुलाजीम हमें इन सभी का आभार व्यक्त करना है, इसके लिए आप अपने अपने बूथ में और जब पार्टी के चालीस वास्थापना दिन है, तो इसको याद रखते हुए हर बूथ में चालीस गर इन पांच अलग-अलग प्रस्ताओं पर सिगनेचर करें, और पांच अलग-अलग सेट में धन्यवाद पत्र तयार हो और वो सारे धन्यवाद पत्र उसी पुलिंग उसमें जो जो समधित हो उन तक रूपरू जाकर के दिया जाए। साथियों, कोरोना के खिलाब लड़ाई में मदद करने के लिए एक और काम में आपसे आगरे पुर्वक करना चाहूँगा। ये लंबी लड़ाई के लिए बहुत अनिवार है। हम जितना सफलता पुर्वक इस काम को करेंगे, हम आने वाले दिनों में संक्रमन की स्थिती में काबू पाप आएंगे। और वो है भारत सरकार ने एक आरोग्य सेतु एप विक्सित किया गया है। हमने इस आरोग्य सेतु एप को डाउनलोड करने के लिए मेरा चौता आगरह है कि जादा से जादा लोगों को जानकारी दें। और कम से कम 40 लोगों के मोबाइल में ये एप आप इंस्टॉल करवाए ही। और उसके अंदर उनकी जो जानकारी है वो डाल दी जाए। तो आटोमेटिकली वैप से उनको बताये जाएगा कि अब आपको किस बीमारी की क्या स्थिती हैं। आपको आगे की क्या सेवाओं की ज़रूत है। आपको किस की मदर लेनी चाहिए। आपको किन-किन लोगों से बचके रहना चाहिए। उनको पता चलेगा कि भी आपके पास ये स्वजन कल आके गए थे। वो संकट वाले हैं। अगर उसके पास ये एप होगा तो उसको ये पता चलेगा। और इसलिए संकट के स्थिती में हमें ये आरोग्य सेतु एप हर एक यहां इंस्टॉल भी करवाना है। और उनसे भरवाना भी है। एक और काम है। इतनी बड़ी लड़ाई है। आर्थी के सेवा बहुत महत्वपुन होती है। हमने देखा है कि जब देश युद्ध के मोर्चे पर होता है तो हमारी मांताय बैने गहने देते ते सोना दे देती है। गरिब भी गरिब अपना पाच पैसा दस पैसा बचाया हो तो देने के लिए भान आ जाता है। यह हमने हर युद्ध के समय देखा है। ये एक युद्ध मांता के खिलाब है। ये युद्ध से जरा भी कम नहीं है। युद्ध के समय देश के लिए देश के नागरीकों के लिए जिस प्रकार से हम दान की एक बहुत बड़ी परंपरा खड़ी कर देते हैं इस समय भी लाखों लोग PM कैर्स फंड में दान कर रहे हैं लेकिन वो और बढ़ना चाहिए और इसलिए मेरा पांचवा आगर है कि प्र है और बीजेपी के 40 साल निमित और 40 लोगों से भी PM कैर में फंड से योग करने के लिए प्रेरित करना है साथियों हम तो चरैवेती चरैवेती के मंत्र के लेकर के चले हुए लोग है हमने उस पर जी करके देखा है आज पाबंदी के कारण चरैवेती चरैवेती को हमने सीमित करना पड़ेगा अब इधर उधर जाने की जरूत नहीं है हमारे आंस पास दुख्यारों के बीच जाना उनके आंसु पहुंचना उनको मदद करना है यह जरूर याद रखिये कि जब भी बाहर निकले तो फेस कबर त और साथ साथ एक मंत्र आज पूरी दुनिया के लिए एक ही मंत्र है सोशल डिस्टंसिंग और अनुशासन का पूरा पालन करना है मुझे उमीद है कि भारतिय जनता पार्टी का प्रतेएक कार करता स्वयम की सुरक्षा करते हुए अपने साथी देश वास्कियों के भी सुरक्षित बनाएगा अपने परिवार को भी सुरक्षित करेगा और ये राष्ट भी हमारा परिवार है उनको भी सुरक्षित करेगा इसी एक भाव को ले करके हमें चलना है देश को विजयी बनाना है और इसी विश्वास के साथ भारती जनता पार्टी के इस्थापना दिवस पर हमें यहां तक प करता हूं को लक्षावदी परिवारों को उनकी त्याग तपश्या को आदर पुर्वक नमन करते हुए आईए आपको भी मैं बहुत शुब कामनाय देता हूं मैं फिर एक बार आपको बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं एन्टन्डी वीडियो नच्चिंदा आइते वो लाइक वेस कोंदी लेधंटे वो कॉमेंट चेहंदी एपटिक अपडु माँ वीडियो स्चूडालांटे सब्सक्राइब चेसकोंदी